Welcome back to FREAKPbird. So, कल भी हम ने Mind Matters के अंदर कुछ बच्चों के हवाले से बात की ओवाले से बात की ठीपी और आज भी हम Mind Matters में कुछ बच्चों के हवाले से बात करेंगे वगार एमध मलिक ने हमें स्टुडियो में जॉइन किया और बहुत इंट्रिसिंग टॉपिक है बात करेंगे उन तमाम बच्चों की जो के जीनियस जिनको टाइटल दे दिया जाता है लेकिन वो तमाम वालदे हैं जो इस वक्त हमें देख रहे हैं और चाते हैं कि उनके बच्चे जीनियस हो उनको क्या करना चाहिए कि उनके बच्चे जीनियस होंगे यह मैं नहीं बताऊंगी वकार एहमेंद मलिक बताएंगी और कल के प्रगैम के लिए बहुत अच्छा फीडबेक आप ने दिया उसका बहुत शुक्रिया और फीडबेक देते रही है चुकि आपके फीडबेक से हमें बहुत हल्प होता है इस मेरे और इम्रांद जैसे हम सारी जीनियस है लेकिन एक जीनियस है को हम कहते है कि out-of-the-box सोचने बाला जिसने को ऐसे एक्सप्ल्रडरेशन यह कोई इसकोड़ी की उचने की इसने गॉछ इसने का बड़ा आदमी किसे से ट्रेंड करें उनकों? किस तरह ट्रेंड करें? सबसे पहले तो यह है कि जेर में इठालेने चाहिए कि जो बिल्कुल इस तरह है यह डिजाइन इस तरह है बच्चा कि every child is a genius मतलब उसमें अंदर वो potential पूरे का पूरा मौझूद है कि वो genius है तो इसका मतलब है कि अगर यह सारी जम्रे घफीर genius नहीं है तो कहीं development में माशरती मामलात में वालदेहन की जो तरभियत है यह तमाम चीजें मिल मिल आके तो दिमाग को बंद करती है यह नहीं एक अंग्रेजी कहावत है यह तो जो दिमाग होता है यह परेशूट की माने दोता है यह तब आरामद होता है जब यह खुला होता है तो मतलब यह है कि यह बंद यह मौश्टा करता है क्या हर दमाग genius होता है और उसको training certain scales यह यह जो कि इंफरस्ट्रक्शर आपने देखना होता है यह पीशे डिजाइन देखना होता है यह अगर तो आपने भी 86 million ने औरांज लेकर हैं मैं भी 86 million 300 trillion synapses आपकी भी डेवल्प कर सकते हैं मैं भी कर सकता हूं तो यह हमने पीशे डिजाइन देखना है डिजाइन तो वही है अब आगे इसका मतलब है कि बच्चा तो विल्कुल सारे तक्रीबन एक जैसे डिफरेंस कहां पर पैदा हो जाता है पहली बात कि आपके जहन में बढ़ा लें कि हर बच्चा साइंटिस्ट है कर आपके जो चले जायोंगे ृ यहाँ फिस्ट पूछ रही है जब आफ नहीं है आपने जवाब नहीं देना है दूसरी बात यह है कि आपने उनको एक खुल मवाक्य खुले देना है आपने लेखे कि एक डेमिक जो रेकॉर्ड होता है ऐसे बच्चों का फुट इतना अच्छा नहीं होता कर लेगे जो जो आउट फड़ बॉक्स सोचनी कि साहियत रखते हैं जीनियस वो वले बच्चे जो दूसरे है पढ़ाकू टाइप वो नहीं जब भी एपलास एपलास बच्चा अगर मेरे एपलास एपलास ले रहा होगा तो मैं डेफिनली सुचूंगा कि यह कहीं बहुत ज्यादा फोकस यह किताबों पे तो नहीं कर रहा है क्योंके जहानत वो वरीयेशन आफ एक्सिरियूंस जिस का नाम है तज़बात की तनवह का नाम है वो जितने जूबात करेगा है मट्टी में भी खेलेगा वह कुदेगा भी वह कोई मतलब के अपना कोई जखमी भी होगा वह तमाम चीजें यह तमाम चीजें जब तक वह नहीं करेगा वह स्पोर्ट से कर सकते हैं कि आप अपने एगो को पीछे कर दें आप यह ना करें कि मैं अपने बच्चे को ऐसा बनाऊं कि माश्रा तारीफ करें यह ना करें और अगर अगर आपको बहुत शुक है उसको बाले जी कमिस्टी और फिजिक्स यह तरह की कोई भी चीज पढ़ाने का तो अगर आ अगर फिजा की जाए तो सब आले उससा से पड़े लिखे नहीं होते जो वाल्ल इन इस वक्त हमें देखने हैं हर वाल्देन तो इतने उनके पास ऑपरिचुनिटीज नहीं होती है उनके यह क्या कहेंगे क्या बात करें कि वाल्दें की सपोर्ट के बगईर बच्चा के नो आदाद में जहाल है तो मतलब वो तो यह देगी कि भाई हल यह है यह अगर आप बिस्नस यह आप मुझे बाली जी को शौक नहीं है मैं बच्छे से एक्सपेक्ट कर रहा हूं तो इसमें एक टेक्निकल सवाल यह भी होगार भी कि एक आप ने कहा है कि अपने बच्छे को पू किस स्केल पर बच्छे को मापें कि अब अगर यह इस तरह से रिस्पॉंड करें तो यह ठीक जा रहा है मेरा ख्याल है कि इसके सरफ एक स्केल है वो तजस्स है वो तजस्स अगर 16 साल की उमर में फौत हो गया है तो वो फर्दी फौत हो गया जो 8 साल की उमर में फौत हो गय अगर 80 साल तक तजसूत जिंदा है, curiosity जिनदा है, उसकी बुनियात पे सवाला की आध तो आप डेफिनिली कुसके वज़े हैं यहाँ पिर लगे रहेंगे आप पर लगे रहेंगे अब परड़ोसिस अगर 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 इखें वह वाले सवाल जो कि अभी तक हम भाल नहीं कर पा रहें और मौर दन हंडर कोष्चन जो के फिजिक्स के हैं अन्सोल्ट तीक अब क्रोस्टी वाल बंदा यहाँ वो तो सबस्क्राइब करें यहाँ जो झाप इसतर बार जी इसकी तिरह चीज कम लगवार है तुम आपको एक्स्पोयर बच्चों को वैसे देना है और बेक ले ले जी